गुड इवनिंग, नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से शिवप्रिया झा सर के साथ pcs अड्डा चैनल पर। तो आइए जरा देखते हैं आज के सेशन में हम लोगों को क्या-क्या पढ़ना है सर, क्या-क्या जानना है सर। बट उससे पहले कि आगे बढ़े हम लोग, आप सब जल्दी जल्दी से एक बार सेशन को लाइक शेयर कर डालिएगा ताकि अपना सेशन जो है आपका वो हिट टू हिट हो जाए भाई, है ना, पहली बात। और आज अब फाइनल शेड्यूल आपको मिल जाएगा जो कि आगे के कुछ मंथ तक फाइनल रहने जा रहा है, जहां पर हम आपको बाहुबली का तो टाइम फिक्स रहेगा, इवनिंग वाला टाइम जो है जिसमें आप लोग परेशान हो जाते हैं कि भैया का टाइम रख दिए हो, कोई भी काम धाम नहीं किया जा रहा है, तो प्रॉपर आपको शेड्यूल दिया जाएगा जिसमें कि आप सब प्रॉपर शेड्यूल के हिसाब से है ना आगे बढ़ पाएं और जान पाएं कि क्या है आज के हमारे प्रॉपर शेड्यूल में, ठीक है। तो सभी चीजें रहेंगी, बस एक बार सभी लोग लाइक शेयर कर डालिएगा जितने भी लोग जुड़े हैं, राकेश जी, आयुष जी, वीपी जी, ठीक है, और अंजलि जी, सभी को गुड इवनिंग, नमस्कार, ठीक है। सो आइए जरा अब बढ़ते हैं अपने पार्ट पर, आज के सेशन को आगे कंटिन्यू किया जाए। नदीन साहब गुड इवनिंग भाई। तो सभी को आपको बता दिया कि सर हम लोग आज प्रॉपर शेड्यूल देखेंगे। और हाँ, जितने भी हमारे बिहार के स्टूडेंट हैं उन लोगों के लिए एक अच्छी बात यह है कि अगले दिन से बिहार जीके का अलग एक सेशन लाया जाएगा, बिहार जीके का, स्पेशली बिहार जीके का एक सेशन लाया जाएगा जो कि आप सब जरूर करिएगा, है ना। और बाहुबली तो डिटेल चले गए, उसमें तो कोई सुनी, वो सभी के लिए है, चाहे वो यूपीएससी की कर रहे हो, चाहे यूपी पीसीएस, मध्य प्रदेश पीसीएस, bihar pcs, किसी भी पीसीएस के लिए कर रहे हो, डेप्थ में कंटेंट आपको बाहुबली में ग्यारह बजे वो तो रेगुलर मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है बच्चों। तो वो टाइम फिक्स रहेगा। बाकी अब टाइम अगला क्या होगा वो भी आज आपको बताएंगे, ठीक है। सो चलिए एक बार लाइक शेयर के साथ आगे बढ़ेंगे। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि सर नौ दिन नवरात्र की शुरुआत हो चुकी है, तो आज इस उत्सव के मौके पर है ना अपनी टीम आप सबके लिए लाया है बहुत ही अच्छा खासा ऑफर। क्या है सर कि है ना, चाहे आप bpsc के लिए देखें तो दिव्यास्त्र बैच से जुड़े, है ना, या किसी भी pcs के लिए आप कर रहे हो, जैसे bpsc के लिए कर रहे हैं तो आपका दिव्यास्त्र बैच छत्तीस मंथ की वैलिडिटी के साथ सिर्फ थ्री फोर नाइन नाइन में आपको अवेलेबल होगा। और उसमें भी कोड आपको पता है वाई टू सिक्सटी है ना, गुरुजी का कोड वाई दो सौ साठ, इससे आपको और भी बेस्ट अवेलेबल डिस्काउंट मिल जाता है। इसके साथ साथ आज महापैक पर भी बहुत अच्छा खासा ऑफर है। bpsc का महापैक यदि आप ज्वाइन करते वही थर्टी सिक्स मंथ की वैलिडिटी के साथ थ्री नाइन नाइन नाइन, लेकिन वही फिर से कोड वाई टू सिक्सटी के साथ यह और भी आपको डिस्काउंट में अवेलेबल हो जाता है। आइए बढ़ते हैं सर पहले प्रश्न पर। और आज आपको जैसा हमने बताया कि शेड्यूल सब भी दिखाया जाएगा, तो जल्दी जल्दी से बस सभी लोग है ना जुड़ जाइए और बताइए कि क्या है आपका आज का सेशन, किस तरह से चलना है। यस, देखते हैं आज के चलिए ओके, शांभवी जी गुड इवनिंग। बताइए जल्दी जल्दी से सभी लोग कमेंट को करिएगा, during the time of which Mughal emperor did the Sir Thomas Roe come to India? कब, कौन, कैसे आया, यानी सर थॉमस रो कब आया, बाबर के टाइम पे, अकबर के टाइम पे, जहांगीर के टाइम पे, शाहजहां के टाइम पे, या फिर none of the above more than one, बताइए। यस, हम्म, चलिए सर, जितने भी बच्चे जुड़ रहे हैं एक बार थोड़ा सा like share. Nadeem ji, Anjali ji, okay, Shambhavi ji, Ayush ji, ठीक है, ओके, सो है ना, बहुत बढ़िया। आइए जरा आंसर को देखते हैं कि क्या आंसर है आपका, ठीक है। सो सर करेक्ट आंसर क्या है, ये किसके टाइम पर आया था? तो आप सब जानते हैं कि सर थॉमस रो जो आए थे, है ना, सर थॉमस रो जो आए थे ये आए थे सर जहांगीर के टाइम पर, है ना। यहां पर पॉइंट ध्यान देने वाली बात क्या है कि सर थॉमस रो जो था ब्रिटेन का, है ना, ब्रिटेन की सरकार के द्वारा पहला एम्बेसडर था, ब्रिटेन की सरकार द्वारा, कंपनी द्वारा नहीं, कंपनी द्वारा तो इंग्लिश खां था, ध्यान है ना आपको, है ना, जिसको इंग्लिश खां जहांगीर ने उपाधि दिया था, ठीक है। लेकिन यदि बात पूछा जाए कि ब्रिटिश की पार्लियामेंट के द्वारा पहला कौन भेजा गया था, पहला कौन भेजा गया था, तो वो है सर, सर थॉमस रो। वो आए थे सर, है ना, आपका 1615 में, और एक तरह से देखें तो जहांगीर का ड्रिंकिंग पार्टनर कहलाया। जहांगीर का ड्रिंकिंग पार्टनर कहलाने का मतलब है सर एकदम क्लोज रिलेशन बन गया, जिसके कारण कि ब्रिटिश की अस्तित्व को एक तरह से बहुत ही स्ट्रांग, है ना, पॉइंट मिला इस थॉमस रो के आने के कारण। तो ध्यान रखिए, यदि क्वेश्चन पूछा जाता है कि कंपनी के द्वारा पहला कौन भेजा गया था, ठीक है, तो कैप्टन हॉकिंस, जिसको इंग्लिश खां के नाम से जानते हैं। लेकिन यदि पूछा जाए कि भाई आ, जो हमारी ब्रिटिश की पार्लियामेंट है उसके द्वारा कौन भेजा गया था, तो थॉमस रो। ये दोनों पॉइंट को ध्यान रखिएगा, ठीक है। आ, यस यस, बिल्कुल बिल्कुल नदीम साहब, गुड। आइए अगले पॉइंट पर। आईने अकबरी वाज रिटन बाय, आईने अकबरी किसने लिखा है ना, बताइएगा सभी लोग जल्दी जल्दी से। आज आज का ये टाइम है, कल से आपको आज अभी थोड़ी देर में आपको शेड्यूल भी दिखा देंगे, और उसी टाइम पर आप रेगुलर अगले 2-3 महीने उसी टाइम पर रहना है, है ना, एक फिक्स टाइम, ताकि आप लोगों को ज्यादा टेंशन ना हो। बताइए, खैर इस क्वेश्चन को बताइए। चलिए अंजलि जी, नदीम साहब, निशा जी, शांभवी जी, ठीक है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, सभी का गुड। देखिए अबुल फैजल, अबुल फैजल करेक्ट आंसर है, अबुल फैजल, है ना। देखिए यहां पर जो जैसा हमने बताया कि शेड्यूल को चेंज करने का मेन मकसद क्या है हमारा, क्योंकि हम देखते हैं कि ना ये सब क्वेश्चन तो आपको हम काफी बार करवा चुके हैं ना, तो हम चाह रहे हैं कि बिहार जीके का इनडेप्थ ऐसी लाया जाए स्टडी, जिससे कि बिहार के देखिए कई सारे हमारे स्टूडेंट लोग हैं, खासकर इंग्लिश मीडियम में जो रहते हैं वो परेशान रहते हैं, ये फैक्ट है, हमारे पास कईयों का आता है, है ना, जैसे बाहुबली वाले सब में जुड़ते हैं तो कईयों का ये रहता है कि सर हर जगह पर हिंदी हिंदी इतना दिया जाता है, हिंदी हिंदी इतना दिया जाता है, ठीक है। अरे भाई ये फ्रॉड का कॉल आ रहा है, बताओ, ऐसा लिखा रहता है लाइकली फ्रॉड, बहुत गजब है भाई। चलिए सो <clears throat> ऐसे टाइम पे कॉल करता है जबकि क्लास ले रहे हो, हैं, और वो भी फ्रॉड लोग। तो इसीलिए ना एक प्रॉपर मैनर में बिहार जीके को शुरू से एंड तक लाया जाएगा, ठीक है। ये अभी आपको बता रहे हैं, और दो से तीन महीने रेगुलर ये चलेगा आपका। अगला, where is Sher Shah Suri's tomb located? Sher Shah Suri का टॉम कहां पर है सर? ऑप्शन है आपके सासाराम, मानेर, है ना, सीतामढ़ी, पावापुरी या फिर none of the above more than one. बताइएगा। कुमारी दुर्गा जी, ओके, चलिए बहुत बढ़िया बच्चे। अब इसका बताइए जल्दी जल्दी से। हम्म, नदीम जी, निशा जी, शाम्भवी जी, ओके, बिल्कुल सही है, कुछ सोचना नहीं है इसमें सर। क्या है? सासाराम, सासाराम, सासाराम। अच्छा, यदि यही मैं आपसे ये पूछ लेता हूं, यही मैं आपसे ये पूछ लेता हूं, देखिए यह है तो bpsc का क्वेश्चन और आप में से ऑलमोस्ट सभी लोग कर रहे हैं आंसर, ऑलमोस्ट सभी लोग कर रहे हैं ना। लेकिन यदि मैं यहीं पर एक क्वेश्चन पूछ लेता हूं, है ना, कि बिहार का कौन सा डिस्ट्रिक्ट है, बिहार का कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जो कि है ना कलेक्टिवली आपका उत्तर प्रदेश से भी जुड़ा हुआ है और झारखंड से भी जुड़ा हुआ है, तो वहां पर कंफ्यूज होने शुरू हो जाएंगे ना। तो इस टाइप के तमाम क्वेश्चनों को मैं लेके अगले दिन के लिए प्लान पूरा बन चुका है, थोड़ा सा बस कल तक का और वेट आप लोगों का, है ना। The Ryotwari system was first implemented in, Ryotwari system पहली बार कहां पर इंप्लीमेंट किया गया सर? गुजरात में, मद्रास में, बॉम्बे में, उड़ीसा में, none of the above more than one. बताइए। खैर चलिए बताइए। ब्रजेश साहब गुड इवनिंग भाई, थोड़ा सा जोर दिखाइए बच्चों, आंसर को करिए। हम्म चलिए आइए जरा आंसर को अच्छे से जानते हैं। सो अंजलि जी, निशा जी, आयुष जी, ओके ठीक है। सो करेक्ट आंसर क्या है सर? मद्रास तो करेक्ट आंसर है ही, है ना। इसमें एक पॉइंट और याद रखिए, रैयतवाड़ी सिस्टम जो इंट्रोड्यूस किया गया था, है ना, सबसे पहले मद्रास प्रेसिडेंसी में किसके द्वारा लाया गया था सर, है ना। सो किसके द्वारा लाया गया था, तो आपको ध्यान रखना है मुनरो के द्वारा, ठीक है, थॉमस मुनरो के द्वारा लाया गया था। एक और बात यहां पर आपको ध्यान देनी है, एक और बात आपको यहां पर ध्यान देनी है, क्या सर? मुनरो तो लाया था, ठीक है, लेकिन उस टाइम पर यदि पूछ लिया जाए भारत का गवर्नर जनरल कौन था, मुनरो जो है वो मद्रास का था, मद्रास का ये गवर्नर था, ठीक है। तो भारत का गवर्नर जनरल उस टाइम पर कौन था ये बताइए जरा। हम्म अ, अभी कमेंट नहीं जा रहा था सर, सांभवी जी कहे, ओके ओके ठीक है, कोई बात नहीं सांभवी जी, अब आगे करिए आंसर, है ना। यस, सो ध्यान रखिए अगला पॉइंट क्या है। यस यस थॉमस मुनरो, बिल्कुल बिल्कुल ध्यान से समझिएगा। उस टाइम पर इंडिया का जो गवर्नर जनरल था, बताइए, कोई भी आप में से नहीं आंसर करा है। देखिए वेलेस्ली वेलेस्ली वेलेस्ली, सब लोग वेलेस्ली कह रहे हैं, भाई साहब कितना गलत आंसर है। हाँ, वेलेस्ली करने वालों सभी का आंसर गलत है, आयुष जी हों, सांभवी जी हों, हाँ, या फिर आयुष जी हों, है ना। हमने पूछा जब मुनरो लाया था सर रैयतवाड़ी सिस्टम, उस टाइम पर गवर्नर जनरल इंडिया का कौन था, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कौन था? Seema ji good evening. Seema ji आपके लिए टाइम चेंज कर दिया है, थोड़ा वेट करिएगा, अभी दिखा देंगे, है ना। करेक्ट आंसर है यस निशा जी बिल्कुल सही, अंजलि जी बिल्कुल सही, गुड। सो हेस्टिंग, हेस्टिंग है ना, हेस्टिंग का टाइम था सर, और आप लोग इतनी जल्दी भूल जाते हैं। 1813 से लेकर 1823 तक Hasting was the governor general of Bengal, और उसके टाइम पर यह आपका थॉमस मुनरो, है ना, ठीक है, मद्रास प्रेसिडेंसी में रैयतवाड़ी लाया था। और रैयतवाड़ी आपको बता दें भारत में सबसे ज्यादा पार्ट पर इक्यावन प्रतिशत हिस्सों पर रैयतवाड़ी सिस्टम लागू किया गया था, इक्यावन प्रतिशत हिस्से पर, है ना, रैयतवाड़ी सिस्टम को लागू किया गया है, इक्यावन प्रतिशत, ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा। चलिए अगला, हु फॉर्म्ड द, है ना, the forward bloc was founded by, forward bloc किसने बनाया सर, है ना। ऑप्शन है आपके, है ना, सरदार सिंह जी राणा, सुभाष चंद्र बोस, जयप्रकाश नारायण या लक्ष्मी सहगल या उपरोक्त में से कोई नहीं, मोर देन वन, बताइए। यस आयुष जी कह रहे हैं सर ऐसा कैसे हो गया, ऐसा हो गया भाई, तुमने गलत आंसर कर दिया आयुष ककम्बर। <laughs> तुम्हारा जब तक ककम्बर नाम था जब तक तुम्हारा अच्छा आंसर आता था, जब से आयुष बने हो तुम जब से दिक्कत कर दी हो। हाँ ठीक है, चलिए नदीम साहब बिल्कुल सही है, ठीक है, राकेश जी बिल्कुल सही है, ओके, सांभवी जी, ब्रजेश जी, निशा जी, बहुत बढ़िया बच्चे, ठीक है। तो सर सुभाष चंद्र बोस, अब इनकी भी कहानी जरा ध्यान से सुनिए। सर सुभाष चंद्र बोस आप जानते हैं, है ना, 1897 में इनका बॉर्न हुआ, अच्छा खासा सिविल सर्विसेज इन्होंने निकाला, ठीक है। फिर आपको ध्यान रखना है कि सर बाद में रिजाइन करने के बाद कांग्रेस से ये जुड़े। इसके बाद सर 1838 के अधिवेशन में, ध्यान से सुनिएगा, 1838 का अधिवेशन हुआ सर, सर कहां पर? हरिपुरा में। हरिपुरा कहां है सर? हरिपुरा है गुजरात में, हरिपुरा है गुजरात में। उस अधिवेशन में ये अध्यक्ष बने थे और पहली बार वहां पर ये ज्वाइंट नेहरू जी और इन्होंने सुभाष चंद्र बोस ने ज्वाइंट स्टेटमेंट दिया था कि freedom of princely state is also the duty of Congress party, यानी जो रियासतें हैं, है ना, उनकी भी स्वतंत्रता कांग्रेस पार्टी कराएगी, ये 1938 में बोला, ठीक है सर। फिर उन्नीस सौ उनतालीस में हुआ, उन्नीस सौ उनतालीस में जो कांग्रेस का सेशन हुआ वो हुआ त्रिपुरी में। त्रिपुरा मत समझ लीजिएगा, त्रिपुरी है मध्य प्रदेश में, है ना। सो त्रिपुरी में हुआ सेशन, उसमें भी यही चुन लिए गए अध्यक्ष, जबकि गांधीयन फिलोसफर इनके अपोजिशन में थे, लेकिन गांधी जी के जो सपोर्टर थे उनको हरा दिया गया और फाइनली ये बन गए फिर से कांग्रेस के प्रेसिडेंट उन्नीस सौ उनतालीस में। लेकिन सर गांधी जी से कांग्रेस वर्किंग कमेटी के सदस्यों को बनाने को लेकर मतभेद हो गया। भाई गांधी जी ऑब्वियस है पॉपुलर थे, तो इन, इनका मतभेद हो गया, मतभेद हो गया तो इन्होंने रिजाइन मार दिया सर, रिजाइन मार दिया और रिजाइन मारकर इन्होंने बना लिया 1938 में, आपको बताया कांग्रेस का सेशन कहां पर, गुजरात में। उन्नीस सौ उनतालीस में ये सेशन के अध्यक्ष बने थे, वहां पर रिजाइन किया और उसके बाद ही उन्नीस सौ उनतालीस में इन्होंने बना दिया sir forward bloc. Forward bloc बनाने का सबसे बड़ा श्रेय इन्हीं को जाता है। खैर आगे की कहानी और बढ़ाएंगे, बिल्कुल बिल्कुल पट्टा भी पट्टा भी बिल्कुल सही। अच्छा एक क्वेश्चन बताइए, जब इन्होंने रिजाइन मारा कांग्रेस की प्रेसिडेंटशिप से उन्नीस सौ उनतालीस में, उसके बाद कौन बने थे कांग्रेस के प्रेसिडेंट? जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइएगा कौन बने थे कांग्रेस के प्रेसिडेंट। यस, टेम्परेरी कुछ वक्त के लिए, है ना। अगले पार्ट पर आइए। Who was the finance minister of interim government? Interim government में फाइनेंस मिनिस्टर कौन था सर? लियाकत अली, सरदे, सरदार वल्लभ भाई पटेल, मोहम्मद अली जिन्ना, जवाहरलाल नेहरू साहब या none of the above more than one. बहुत बढ़िया निशा जी, पिछले का बताया राजेंद्र प्रसाद है ना, टेम्परेरी जो बने थे। गुड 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 बच्चे, बहुत बढ़िया। चलिए बताइए। यस राजेंद्र प्रसाद, राजेंद्र प्रसाद, बहुत बढ़िया। चलिए आइए अगले क्वेश्चन पर। Who was the finance minister in the interim government? Interim government में फाइनेंस मिनिस्टर कौन थे सर? हम्म चलिए बताएं। ठीक है, सभी लोग का बिल्कुल बिल्कुल सही। Okay Anshu ji good evening. चलिए बताइए बताइए। तो अंशु जी है ना, शाम का टाइम होता है, खाना पीना <laughs> बनाने का कोई दिक्कत नहीं। कल से बिहार जीके का अलग ही टाइम रख दिया गया और बिहार जीके ही रहेगा उसमें, है ना। ये भी अभी जस्ट दो चार क्वेश्चन और रखिए, शेड्यूल दे दिया जाएगा। बस सभी लोग जुड़िएगा, क्योंकि वो बिहार जीके का हम ये चाह रहे हैं कि बिहार जीके, अब देखिए bpsc के एग्जाम में सर हिस्ट्री सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, दूसरा करंट अफेयर सबसे इंपॉर्टेंट, तीसरा साइंस सबसे इंपॉर्टेंट, और उसके बाद यदि चौथा कोई सबसे बड़ा वाइटल रोल प्ले करता है तो बिहार जीके, है ना। तो इसलिए बिहार जीके को करना बहुत जरूरी है। आप सब ऑब्वियस है, सब जानते हैं कि कितना कितना क्वेश्चन किसमें रहता है। आप सबको ऐसा कोई मैं अनोखा चीज नहीं बता रहा हूँ भाई बिहार जीके इंपॉर्टेंट है, आप सब जानते हैं, है ना। जो नए बच्चे होंगे, जो पहली पहली बार प्रिपरेशन कर रहे होंगे, उनके लिए यह सब बात है कि भाई बिहार जीके भी चौथे नंबर पर सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। चलिए, Who was the finance minister in the interim government? Sir Liaquat Ali, है ना, लियाकत अली। ठीक है, अगला, where was the Ghadar party establish? Sir Ghadar party कहां पर एस्टेब्लिश किया गया था? यस, निशा कह रहे कितने बजे होगा बिहार जी के? बस तीन क्वेश्चन और रुक जाओ, मेरे ख्याल से आठ नौ क्वेश्चन के बाद, दस क्वेश्चन के बाद मैंने वो शेड्यूल प्रॉपर लगा रखा है पूरा, सुबह से शाम तक यूट्यूब पर। अब रेगुलर आपको किसको क्या कब मिलेगा वो आपको दिखा दिया जाएगा। अरे निशा ऐसे कैसे तुम हार मान लिए बालक, हम पूरी तरह से जोर पे लगे हैं कि बिहार करवा के रहेंगे तुमको, और तुम कह रहे हो कि अब यूपी का ही बस रहोगे तुम। हाँ ठीक है, चलिए आंसर पर आते तो एक बच्चा जो अपना यूपीएससी, ओके पासवान जी, ओके पासवान जी आगे तो नहीं पता, आपका नाम नहीं दिख रहा है, दालू क्या लिखे हैं भाई क्या। चलिए पासवान जी वही बहुत बड़ा है नेता, तो पासवान जी काफी बड़े हैं। चलिए, where was the Ghadar party? Sir Ghadar party कहां पर? सैन फ्रांसिस्को में, यूएसए में बनाया गया था सर, 1913 में बनाया गया था। और है ना, ध्यान रखिएगा, लाला हरदयाल मेन किरदार में थे, है ना। और पहला विश्व युद्ध को देखते हुए यह बनाया गया था कि भाई भारत की जानकारी, भारत के बारे में चीजों को लोगों को आगे बताया जाएगा। आ, निशा जी कह रहे हैं सर आप करंट अफेयर करवा देते हैं। अरे रुको निशा, सभी चीजों को, बाहुबली है ना बच्चे, बाहुबली में सब होगा, बाहुबली में सब होगा, जो जीएस चल रहा है बाहुबली का सीरीज उसमें सब होगा, ठीक है, थोड़ा सब्र करो, सब होगा। आओ अगला, Who establish the Servant of India Society in 1905? Servant of India Society को किसने बनाया सर, जल्दी बताइएगा, है ना। सुरेंद्रनाथ बनर्जी, बिपिन चंद्रपाल, महादेव गोविंद रानाडे, गोपाल कृष्ण गोखले, किसने बनाया, क्या बनाया बताइए। यस ठीक है, हम्म चलिए चलिए, यस सोहन सिंह और इन्होंने बहुत बढ़िया। चलिए आइए जरा देखते हैं, who establish the servant of India society, है ना, 1905 में। तो सर नन अदर देन अपने गोपू, है ना, गोपू। आपको जब बाहुबली में कहानी पढ़ाया जाता है तो वहां आपको बताया जाता है गोपू यानी that is Gopal Krishna Gokhale साहब, विद ड्यू रेस्पेक्ट, है ना, गोपाल कृष्ण गोखले साहब। इन्हीं के, इन्हीं के द्वारा एक पत्रिका चलाई गई थी। क्या आप उस पत्रिका का नाम बता सकते हैं जो इनके द्वारा चलाई गई थी? सर पत्रिका का नाम जल्दी से जरा कमेंट सेक्शन में, और जितने भी बच्चे जुड़े हैं लाइक शेयर जरूर करते रहिएगा सेशन को। और हाँ, कोई भी नया बच्चा हो तो Shivpriya sir Adda247 Telegram ID पर ज्वाइन कर लीजिएगा। कल से क्योंकि अब प्रॉपर शेड्यूल बन जाएगा तो कल से आपके जो भी 11 बजे बाहुबली का होगा और शाम का जो अभी दिखाएंगे सब पीपीटी आपको ग्रुप पर डाल दिया जाएगा ताकि आप लोग उस पर पढ़ सकें आराम से। सर बताइए, हमने कुछ क्वेश्चन पूछा था कि इनकी एक पत्रिका भी थी, किसी ने कुछ बताया क्या? एक बार जे क्वेश्चन आरओ में आया था जब हमको क्रोनोलॉजी पता नहीं था, ठीक है, तो अब पता चल गया ना, ठीक है, हाँ ठीक है, बताइए बताइए। ये कई जगहों पर क्वेश्चन आया हुआ है बच्चे, ये वाला है ना, ध्यान रखिए, कोई नहीं बता रहा है भाई। इसका मतलब हम क्या मान के चलें? निशा जी, राकेश जी, नदीम जी, अंशु जी, सोनिका जी, हाँ भैया सुधारक भूल गए आप लोग, सुधारक है ना, सुधारक, ध्यान रखिएगा, सुधारक, सुधारक। एक और बात ध्यान रखिए इन्हीं के बारे में कि सर गोपाल कृष्ण गोखले साहब जो हैं हमारे, ये पॉलिटिकल गुरु थे गांधी जी के, पॉलिटिकल गुरु थे गांधी जी के। एक और बात यहीं पर ध्यान रखिए सर, पॉलिटिकल गुरु के साथ साथ आपको ध्यान रखना है, पॉलिटिकल गुरु के साथ साथ ध्यान रखना है, जब गांधी जी जेल में थे अफ्रीका में, जब गांधी जी बच्चों जेल में थे अफ्रीका में, उनसे मिलने के लिए यही गए थे, उनसे मिलने के लिए यही गए थे, है ना, ये सारी बातों को ध्यान रखिएगा। चलिए आइए, हाँ तो सर अब कल का पहले शेड्यूल, कल से जो अगले कुछ मंथ तक मिनिमम 2 से 3 मंथ तक फिक्स रहेगा वो शेड्यूल ये है आपका। आप देख सकते हैं सुबह हमारी जो pcs अड्डा की टीम आपके लिए लेकर आएगी, सुबह आपका रहेगा 8 से 10 में करंट अफेयर, ठीक है, ठीक, वशिष्ठ सर कराएंगे। 10 से 11 में आपको पॉलिटी कराया जाएगा, आशीष सर हमारे कराएंगे। 11 से 12 आपका बाहुबली जीएस होगा, complete GS, complete GS, Baahubali GS ये हम कराएंगे शिवप्रिया सर, है ना, ये हम कराएंगे आपको, ये नोट कर लीजिए, यही टाइम अगले 3 महीने तक रहना है मिनिमम, है ना। 12 से 1 बजे तक हिस्ट्री होगी आपकी, अंकित सर कराएंगे। 2 से 3 पीएम तक आपकी साइंस होगी, रुद्रा सर कराएंगे। 3 से 4 पीएम तक आपका ज्योग्राफी होगा, सर विशिष्ट सर कराएंगे। और फिर सर 4 बजे से 5 बजे के बीच में बिहार जीके होगा, 4 से 5 बजे के बीच में आपका बिहार जीके होगा जो कि हम कराएंगे, ठीक है। इस शेड्यूल में आपको काफी कुछ है ना, नहीं नहीं अरे अभी खत्म नहीं हुआ, ये तो जस्ट बता रहे हैं, ठीक है।
ओके, केसरी वेसरी नहीं था नदीम जी, भूल गए आप, लग रहा है ये सारी बातें, ठीक है। थ्योरी के साथ साथ निशा ऑब्जेक्टिव के साथ साथ थ्योरी कराएंगे, उसमें ऑब्जेक्टिव के साथ साथ थ्योरी, जैसे ऑब्जेक्टिव कोई लिया 10 से 15 ऑब्जेक्टिव लाएंगे, उसमें उसी के बेस पर थ्योरी कराएंगे, ठीक है। आप लोग बताओ थ्योरी करना चाहो तो हम थ्योरी करा दें, आप लोग बताइएगा। आज क्लास के एंड में जितने बाद में रिकॉर्डेड भी जो देखेंगे वो भी आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि आप थ्योरी में इंटरेस्टेड हैं या फिर ऑब्जेक्टिव को थ्योरी के फॉर्म में, ऑब्जेक्टिव लिया उसको ऑब्जेक्टिव को थ्योरी के फॉर्म में, है ना। उसके बाद 5 से 6 का शेड्यूल आशीष सर आपका, 6 से 7 आपका अक्षय सर हमारे कराएंगे, 7 से 8 बजे अंकित सर कराएंगे, 8 से 9 बजे हमारे विशेष सर कराएंगे, 9 से 10 बजे आपको रुद्र सर कराएंगे। ये पूरा आपका टारगेटेड रहेगा, ठीक है। तो आपको हमने बता दिया सारे शेड्यूल को, हम्म ठीक है। अशोक रॉय जी बहुत बढ़िया, ठीक है, गुड। सांभवी जी कह रहे हैं एमसीक्यू के साथ थ्योरी। आकाश जी भी कह रहे हैं एमसीक्यू सही है सर, बहुत बढ़िया आकाश जी। चलिए सांभवी जी ओके, ठीक है। राकेश जी ठीक है, ओके ओके ठीक है। एमसीक्यू अंशु जी कह रहे हैं एमसीक्यू विद डिस्क्रिप्शन, ठीक है ठीक है ओके। तो एमसीक्यू लाएंगे उसके साथ साथ उसको एक्सप्लेनेशन, लेकिन रहना सभी को है, 4 बजे का सेशन है, सो नहीं जाना एकदम, है ना, ध्यान दीजिएगा। आइए अगला question, who is related to, है ना, चटगांव आर्मर रेड, है ना। आंसर है आपके, ऑप्शन है आपके रास बिहारी बोस, चंद्रशेखर आजाद, बटुकेश्वर दत्त और सूर्य सेन। उपरोक्त में से कोई नहीं, मोर देन वन। बताइए। हम्म नदीम सही है, ओके, पासवान जी सही है, आकाश जी सही है, बहुत बढ़िया। जीएस का वो सारा एमसीक्यू के पार्ट में भी हम लोग बाहुबली वाले पार्ट में कर लेंगे, ठीक है, थ्योरी के साथ एमसीक्यू उधर कर लेंगे, ठीक है, जीएस वाले पार्ट का। हम्म ठीक है। निशा जी कह रही हैं लेकिन 4 बजे हमको बहुत तेज नींद आती है सर। अरे नींद को थोड़ी दिन, है ना, थोड़ा सा त्याग करो, है ना। स्वान निंद्रा, वो बोलते हैं ना विद्यार्थी के पंच लक्षणम क्या क्या होते हैं, स्वान निंद्रा, बको ध्यानम, अल्पहारी, गृह त्यागी, काग चेष्टा, कौवे की तरह चेष्टा करो, कैसे भी हड़प लो एक सीट, सिलेक्शन ले लो, है ना, गलत तरीके से नहीं, सच्चे तरीके से मेहनत करके। चलिए सर, इसका करेक्ट आंसर क्या है? सूर्य सेन। इनको 1933 में कैप्चर कर पाए थे अंग्रेज लोग, ठीक है। सो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है सर। अगला, Anand Math of Bankim Chandra Chatterjee which revolt is mentioned. Anand Math में किस, है ना, रिवोल्ट का वर्णन है? सन्यासी, कुका, संताल, नील या none of the above more than one. चलिए बताइए।
आयुष जी कह रहे हैं आप सर तीन बजे सुबह में भी रख दोगे तो क्या दिक्कत? अरे भैया दिक्कत तुमको नहीं है, हमको दिक्कत हो जाएगी ना ऑफिस आने में <laughs> है ना, तीन बजे सुबह बुला रहे हो, मेट्रो भी नहीं चलेगी भाई, आएंगे कैसे? हाँ चलिए बताइए। चलिए चलिए ठीक है, तो सभी का आंसर क्या आ रहा है सर? सन्यासी, सन्यासी, हाँ यस यस, सो सन्यासी, सन्यासी विद्रोह सर ध्यान रखिएगा, सन्यासी विद्रोह पर आधारित है और इस, इसी से अपना है ना वंदे मातरम को लिया गया, वंदे मातरम को लिया गया। आपको बता दें वंदे मातरम को जो गान किया था, क्या बता सकते किस कांग्रेस के अधिवेशन में पहली बार वंदे मातरम का गान किया गया था और उस सेशन के अध्यक्ष कौन थे? उस सेशन के अध्यक्ष कौन थे? दो क्वेश्चन। वंदे मातरम को कांग्रेस के किस अधिवेशन में गाया गया था पहली बार और उस सेशन के अध्यक्ष कौन थे बच्चों बताइए। छब्बीस लोग लाइव हैं, लाइक शेयर के साथ आंसर भी करते रहिएगा प्यारे बच्चों। हम्म अठारह सौ छियानवे इंडियन नेशनल कांग्रेस शांभवी जी ने बताया है, लेकिन नाम नहीं बताया अध्यक्ष का। सभी लोग अध्यक्ष का नाम वाम भी जरा बता दीजिएगा तो मजा आ जाए, है ना। चलिए sir, hmm yes yes Rahimtulla, yes Anjali ji, Shambhavi ji, Rahimtulla, yes yes yes. तो आपको ध्यान रखना है सर रहीमतुल्ला, है ना, अठारह सौ छियानवे का कांग्रेस सेशन। अच्छा क्या आप इसी के साथ बता सकते हैं अठारह सौ छियानवे का कांग्रेस सेशन कहां पे किया गया था, वेयर it was held, है ना, क्या बता सकते हैं? और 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 एक बात सर, वंदे मातरम तो हो गया अठारह सौ छियानवे, सुन लिया आपने। जन गण मन का गान पहली बार किस अधिवेशन में किया गया था यह भी बता दो। जन गण मन है ना का गान किस अधिवेशन में किया गया था, यदि बता देते तो बहुत अच्छी बात है सर। हम्म पासवान जी कह रहे दादा भाई नेहरू जी, नहीं नहीं पासवान जी ना ना, ध्यान रखिएगा, नहीं, ध्यान रखिए जन गण मन का गान जो है उन्नीस सौ ग्यारह के कोलकाता सेशन में सबसे पहले किया गया था, यह आपको ध्यान रखना है। यस यस राकेश जी, अंशु जी, चलिए ठीक है। अगला question, which of the following event happened first, कौन पहले हुआ सर? क्विट इंडिया है ना, अराइवल ऑफ अराइवल है, अराइल मत समझ लीजिएगा, अराइवल ये तो समझ में आ रहा है। Arrival of Cripps mission, arrival of Lord Wavell as the, as the governor general, arrival of the cabinet mission, none of the above, more than one. बताइए जल्दी जल्दी से। हम्म चलिए ठीक है। हम्म अरे अंजलि जी, दिल्ली में दिल्ली दरबार लगा था बच्चे, ठीक है, दिल्ली दरबार लगा था, लेकिन जो जनगण मन जो गाया गया था वो पहले ही कांग्रेस के शासन में गाया गया था। उसके बाद दिल्ली दरबार जब लगाया था ना, वो आ, कौन था वो, किंग जॉर्ज फाइव है ना, किंग जॉर्ज पंचम जब आया था 1911 में दिल्ली दरबार में, उस टाइम पर भी गाया गया, लेकिन उससे पहले कांग्रेस के शासन में हो चुका था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है sir? Quit India movement sir आपका आप जानते हैं ये 1942 में हुआ, बहुत धांसू था ये सर आपका, बताते हैं एक दो पॉइंट इसके बारे में भी। क्रिप्स मिशन जो है वो 1942 में ही आया था, है ना। Okay, arrival of Lord Wavell, Wavell as the governor general, Wavell बाद में आया सर, और कैबिनेट मिशन तो सबसे एंड में 1946 में आया। तो यहां पर बात क्या है सर, जो क्रिप्स मिशन आया, क्रिप्स मिशन में ऐसी ऐसी बातें कही गई थी जो कि कांग्रेस के गांधी जी ने जब देखा, क्रिप्स मिशन ने क्या कहा था, यदि मतलब इन्होंने कहा था क्रिप्स मिशन ने कि सेकंड वर्ल्ड वॉर एंड होने के बाद, है ना, हम आपको डोमिनियन स्टेटस देने का सोचेंगे, दे देंगे। दूसरा पॉइंट कहा था कि संवैधानिक सभा बनाने के मौका दिया जाएगा जिसमें कि मतलब बहुत कुछ, लेकिन जैसे ये पॉइंट कहा ना कि after the second world war, Gandhi ji बोले सर ये तो ऐसा हुआ post dated cheque in a crossing bank, यानी एक तो ऐसा है कि आप खुद हार रहे हैं सेकंड वर्ल्ड वॉर, उस टाइम ब्रिटेन लोग हार रहे थे उस टाइम, है ना, हार रहे थे, ब्रिटेन की हालत खस्ता हो चुकी थी, वो तो अमेरिका का शुक्र है जो एंट्री लिया, है ना, और उसने एटम बम जापान पर डाला नहीं तो आपको बता दें बच्चे जापान इतना खतरनाक, वो 6 अगस्त 9 अगस्त 6 अगस्त और 9 अगस्त 1945 को हिरोशिमा नागासाकी पर जो दो बम डाला था उसके कारण जापान की रीढ़ टूट गई, नहीं तो जापान हार मानने वालों में से नहीं था, ठीक है क्या। तो इसलिए इसको कहा post dated cheque in a crossing bank. उसके बाद मीटिंग का दौर शुरू हुआ और वहां पर, है ना, यूसुफ मेहर अली, ध्यान से सुनिएगा, यूसुफ मेहर अली ने गांधी जी को मीटिंग के दौरान कहा कि सर क्यों ना हम क्विट इंडिया लाएं, क्विट इंडिया लाएं। तो क्विट इंडिया का पहला वर्ड किसने यूज किया था? मध्य प्रदेश पीसीएस 2018 में यह क्वेश्चन आया हुआ है कि सर क्विट इंडिया वर्ड जो यूज किया था वो किसने, तो ध्यान रखिएगा यूसुफ मेहर अली ने। फिर गांधी जी ने कहा यस यस, है ना, ये बहुत अच्छा है। उसके बाद फिर तो आप जानते हैं 1942 में, है ना, मीटिंग पर मीटिंग की गई जिसका ड्राफ्ट आपके लाए थे जवाहरलाल नेहरू साहब, उसको सरदार वल्लभ भाई पटेल साहब ने सपोर्ट किया था क्विट इंडिया के, है ना, रिजोल्यूशन को। और उस टाइम पर प्रेसिडेंट कौन थे? मौलाना अबुल कलाम आजाद साहब, longest serving president Indian National Congress का बिफोर इंडिपेंडेंस, है ना। इसके साथ आपको बताया गुलाटिया टैंक मैदान में पूरा भरा हुआ मैदान था सर, खचाखच भरा हुआ, वहां पर वहां पर आपका गांधी जी ने भाषण में अपना कहना शुरू किया कि मैं आपको एक मंत्र देता हूं, डू और डाई, करो या मरो, 8 अगस्त को बोला। और उसके साथ ही रात के, है ना, मध्य रात्रि को बोला क्विट इंडिया, यानी जब तक 9 अगस्त हो चुका था। जैसे ही बोला क्विट इंडिया, भारत छोड़ो, अंग्रेज पहले से प्लान करके बैठे थे, ऑपरेशन जीरो आर लगा दिया सर। उस ऑपरेशन जीरो आर के तहत, उस ऑपरेशन जीरो आर के तहत बड़े बड़े नेताओं को, जैसे गांधी जी हो गए और सरोजिनी नायडू हो गई, है ना, इन सबको उठाकर आगा खां पैलेस में डाल दिया। हमारे जवाहरलाल नेहरू साहब, सरदार वल्लभ भाई पटेल, इन सबको बच्चों कहां पर डाल दिया, अहमदनगर फोर्ट, है ना, अहमदनगर फोर्ट में। और हमारे ये जो राजेंद्र बाबू थे, है ना, राजेंद्र प्रसाद जी, वो निकले थे इधर को आने के लिए, उनको उठाकर बांकीपुरा जेल में वहीं पर पटना में डाल दिया। तो इस तरह से सभी को डाल दिया जेल में। इसके बाद सेकंड ईयर के लीडर लोग, खासकर हमारे जयप्रकाश नारायण और जयप्रकाश नारायण के साथ साथ राम मनोहर लोहिया और हमारे उषा मेहता जी, इन सब ने इस मूवमेंट को लीड किया था। इसलिए यूपीएससी ने एक बार क्वेश्चन पूछा है, which movement is known as leaderless movement, तो क्विट इंडिया। लेकिन बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन ने सर इसको पूछा है कौन सा ऐसा मूवमेंट था जिसको गांधी जी ने लीड किया, वहां पर भी आंसर इन्होंने डाल रखा है। तो अलग अलग आयोग का अलग अलग आंसर आपको ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। खैर आगे बढ़ते हैं सर, तो करेक्ट आंसर क्या हो गया, Cripps mission. Which of the following is not a part of 11th schedule of the constitution? चलिए बताइए, ईसा जी ने क्या कमेंट किया है, मुझको लगा आप आज ला दिए हैं बिहार, हमको लगा कैसे याद होता है वो सब, कब से नहीं पढ़ा है। अच्छा अच्छा, चलिए ठीक है, ठीक है बच्चे, अगले पार्ट पर आइए, आंसर करिए। देखिए बिहार में भी ना आप लोग ये मत समझिएगा, आपको मैं एक सभी को जो आउट ऑफ बिहार वाले भी हैं, यदि आप लोग चाहेंगे तो उस सेशन को भी अटेम्प्ट कर सकते हैं। पता है क्यों? मान लो एक एग्जांपल आपको बताते हैं, मान लीजिए हम 35 क्वेश्चन ला रहे हैं, ठीक है, 35 क्वेश्चन ला रहे हैं, इसमें से बच्चे 10 तो होगा, 15 होगा हिस्ट्री का, 15 होगा हिस्ट्री का। इस 15 हिस्ट्री में से आप ये समझिए कि 10 तो ऑल ओवर इंडिया की हिस्ट्री होती है, 10 ऑल ओवर इंडिया की हिस्ट्री होती है, ठीक है। तो शुरू में 10 क्वेश्चन हम हिस्ट्री का ही रखेंगे, है ना, ऑल ओवर इंडिया, क्योंकि एंशिएंट हिस्ट्री बिहार की, इंडिया की एंशिएंट हिस्ट्री है, बिहार की एंशिएंट हिस्ट्री, इंडिया की एंशिएंट हिस्ट्री आप सब जानते हैं, ठीक है। तो उसके बाद और सारे सेक्शन को तो आप लोग भी कर सकते हैं, ऐसा कुछ मत समझिएगा कि इसको नहीं कर पाएंगे, नहीं हो पाएगा, ऐसा नहीं, ट्राई करिएगा। चलिए खैर बताइए इस क्वेश्चन को। हम्म यस आकाश जी, सारे pcs में काम आएगा, बिल्कुल बिल्कुल। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर। सोनिका जी ऑप्शन ई बता रही हैं, ओके सोनिका। और कोई नहीं बताएगा क्या? अरे गजब क्वेश्चन आ गया क्या? ध्यान दीजिएगा, है ना, लाइब्रेरीज, फ्यूल एंड फॉडर ये सब है, है ना, टेक्निकल ट्रेनिंग सब है, बट रूरल स्पोर्ट नहीं है सर, इसलिए correct answer option number, option number आपको ध्यान रखना है सी। ये फैक्चुअल है, डायरेक्ट आपको ध्यान रखना है। अगला है ना, ये तो बजट जो भी bpsc का उस साल का क्वेश्चन था तो वो आ, क्या है, बजट से रिलेटेड था, तो उसको हम लोग स्किप कर सकते हैं। In which year was the national extension services launched? बताइए, उन्नीस सौ तिरपन, सत्तावन, साठ, बासठ, बता, बहत्तर बताइए। हम्म, चलिए चलिए ठीक है, आंसर पर बढ़िए। हाँ सांभवी जी 14 का यस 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 बताइए, बट गलत आंसर आपका आया है। निशा जी गलत है, हाँ निशा सही है, good good good, Anjali good, Anshu ji good, Rakesh ji good, ठीक है, और पासवान जी बहुत बढ़िया बच्चे, ठीक है। So option number A. So उन्नीस सौ तिरपन अगेन ये फैक्चुअल है, सभी चीज का विकास करने के लिए ये लाया गया था नेशनल एक्सटेंशन सर्विसेज उन्नीस सौ है ना तिरपन में। The, the member of state legislative council are not chosen by which of the following categories of the person? Member of the local bodies, teachers, graduate, industrialist, none of the above, more than one. बताइएगा। यस। और कल ध्यान रखिए बाहुबली का 11 बजे वाले सेशन में हम लोग क्या पढ़ेंगे सर? तो हम लोग पढ़ेंगे, पढ़ के रखिएगा, C three cycle, C four cycle यानी कि Calvin cycle, H and Slack cycle, photo respiration, photo respiration, इसके अलावा आ, आपका जो cyclic photophosphorylation, non cyclic photophosphorylation, ये सब हम लोग वहां पर पढ़ेंगे। कल फोटोसिंथेसिस एंड होगा, तीन लगातार घंटे पूरा डिटेल कराकर कल फोटोसिंथेसिस एंड होगा, उसके बाद अगला चैप्टर शुरू करेंगे। चलिए, सो डी डी डी, बहुत बढ़िया, ध्यान दीजिए, है ना। स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल को, है ना, कौन चुनते हैं sir? Member of the local bodies बिल्कुल सही है, टीचर्स बिल्कुल सही है, ग्रेजुएट बिल्कुल सही है, इंडस्ट्रिस्ट नहीं होते, है ना। सो यही आपका ऑप्शन नंबर डी। ध्यान दीजिएगा, है ना, वन थर्ड, वन थर्ड और वन थर्ड आप डिवाइड करते हैं। ये सब पॉलिटी में आप लोगों को पढ़ना होता है बच्चे, ठीक है। One third, one third, one third, one third आपका एमएलए करेगा, और ये जो फिर वन थर्ड वाला सेक्शन है इसमें भी आपका हो जाएगा वन सिक्स्थ, है ना, और वन सिक्स्थ, वन सिक्स्थ में भी हो जाएगा sir one by twelve, one by twelve, है ना, वन बाय थर्ड। तो ये सब थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, नहीं तो बाकी तो हम लोग बाहुबली में सारा चीज जैसा बताया पढ़ाएंगे ही पढ़ाएंगे। आगे बढ़ते, effective Coriolis force result from, Coriolis force sir कैसे होता है? Solar system, earth rotation, interior of the earth, है ना, या आपका कोलोराडो गल्फ स्ट्रीम, उपरोक्त में से कोई नहीं और मोर देन वन। बताइए क्या क्या क्या। हम्म देखिए सर कोरियोलिस फोर्स पर यदि आते हैं, है ना, सो कोरियोलिस फोर्स जो है मेनली अर्थ के रोटेशन के कारण आपका बनता है ना, अर्थ के रोटेशन के कारण आपका बनता है। और ऐसा है सर कि जितने भी आप हवाओं की डायरेक्शन देखते हैं, जैसे आप पढ़े होंगे नॉर्थन हेमिस्फीयर में, है ना, नॉर्थन हेमिस्फीयर में आपने देखा होगा, यदि हम बनाएं, ये रहा नॉर्थ हेमिस्फीयर, उत्तरी गोलार्ध हिंदी में जो बोलते हैं, नॉर्थन हेमिस्फीयर में आप यदि देखते हैं ना, यहाँ पर यदि मान लो मैं इंडिया को बना देता हूं, तो आपने देखा होगा इस तरह से यदि इंडिया को बना दिया यहाँ पर, है ना, तो आपने देखा होगा कि इधर से जो हवाएं जा रही है, इधर से हवाएं ऐसी जा रही हैं, मान लो ऐसे ऐसे जा रही हैं, और यहाँ पर आते ही ये इधर की ओर मुड़ जाती है ना, इक्वेटर पर आते ही, इक्वेटर पर आते ही जीरो डिग्री पर आते ये इधर की ओर मुड़ जाते। क्यों? कोरियोलिस फोर्स के कारण। कोरियोलिस फोर्स, है ना, और फेरल लॉ, ये सब दोनों आपको ध्यान रखना है। इस सब के कारण ये जो विंड की डायरेक्शन है नॉर्थ हेमिस्फीयर में राइट की साइड हो जाती है, मतलब जिधर भी खड़ा है, जिस पॉइंट पे ये खड़ा है ना, उससे राइट, उससे राइट होगा। इसीलिए आपको इस तरह से दिखता है, ज्योग्राफी के एनसीईआरटी सब में आप देखे होंगे ऐसा डायग्राम सब बना हुआ है, ठीक है। So toward the north, okay. चलिए सर अगला, which of the following countries does not have a land border with a Dead Sea? बताइए। Lebanon, Jordan, Israel, Palestine, none of the above, more than one. Try to answer. Hmm, yes yes, बताइएगा।
हम्म, क्या है सर? ओके निशा जी, ब्रजेश जी बिल्कुल सही, राकेश जी, आयुष गलत है, अंजलि जी, सांभवी जी गलत है। So Lebanon is the correct answer. ये सब ना मैपिंग वाला पार्ट को जरूर ध्यान रखिए कि कौन सा है ना, दो चार क्वेश्चन काफी बार एग्जाम में आता है। डबल लैंड लॉक कंट्री ध्यान रखिएगा, double land lock country, single land lock country, Dead Sea क्या अराउंड कौन कौन सा, ऐसे क्वेश्चन फेवरेट क्वेश्चन हुआ करते हैं ना। तो ये सब कुछ मैप बनाकर रख लीजिए। जैसे अभी आप देखिए, एक टर्म आपने सुना होगा bpsc मेंस में पूछा गया है पिछले से पिछली बार, सड़सठवां छियासठवां छियासठवें bpsc में ना, नॉर्डिक कंट्री। अब ये नॉर्डिक कंट्री क्या होता है? नॉर्डिक कंट्री क्वेश्चन था वहां पर bpsc मेंस का कि why Nordic country are always on the top rank, है ना, इन एवरी पैरामीटर। किसी भी आप देखें ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स देखें या जेंडर गैप देखें, किसी में अच्छा जो रैंक है वो नॉर्डिक कंट्री का। अब नॉर्डिक कंट्री भैया पता रहेगा जब भी तो नॉर्डिक कंट्री का मेंस में लिखेंगे, है ना। वो सब चीजों को जानकारी प्राप्त करते रहिए, क्योंकि ये सब बहुत ही ऐसे क्वेश्चन होते हैं। अड़तीस नंबर को हिलाकर रख दिया था, यदि नॉर्डिक कंट्री किसी को पता होगा तो लिख देगा, नहीं तो बस चुपचाप बैठा रहेगा। ठीक है, चलिए अगला, next is Indian coast line में, है ना, कौन सा ऐसा मिनरल है जो बहुत सारा आपका पाया जाता है? ठीक, so tungsten, titanium, gallium, tin बताइएगा। हम्म, हाँ निशा करे, लेकिन ये सब भूल जाते हैं, तो इसीलिए तो ध्यान रखो ना हमेशा। नहीं वो नहीं है नॉर्डिक कंट्री सांभवी जी। चलिए इस क्वेश्चन का बताइए। खैर देखिए इसका करेक्ट आंसर है टाइटेनियम। टाइटेनियम इसका करेक्ट आंसर क्या है सर? टाइटेनियम, आपको ध्यान रखना है। अगला, compare the Himalayan river with the peninsular river based on the following, है ना, comparison. Most of the Himalayan river are perennial, whereas most of the most of the perennial river are rainfed, है ना। अगला है, ठीक, the the gradient of Himalayan river is, है ना, स्टीपर देन, स्टीपर देन यहां से आप देखेंगे peninsular river. The peninsular river causes more erosion on its way in comparison to the Himalayan river. Choose the correct answer from the above. Option one and two, one and three, है ना, इधर को आपको दिख रहा है तीसरा ऑप्शन, इधर आप हिंदी वाले में भी देख सकते हैं वन एंड थर्ड, चौथा है वन टू थर्ड, पांचवा तो none of the above more than one. बताइए। यस, चलिए ठीक है, साइड एक हट जाए ना ताकि आप लोग देख पाए, ठीक है, करिए। चलिए सर, तो करेक्ट आंसर क्या है देखिए, है ना, क्या है sir? Most of the Himalayan river are perennial whereas most of the peninsular river are rainfed. बिल्कुल सही है सर। पेरिनियल रिवर इसलिए है हिमालयन रिवर क्योंकि देखिए कई तो हिमालयन रिवर ना, है ना, आपने एक टर्म सुना होगा एंटीसीडेंट एंड कॉन्सिक्वेंट, है ना, तो हिमालयन रिवर जितने भी हैं वो एंटीसीडेंट, मैक्सिमम उनमें से एंटीसीडेंट है, maximum, not all, maximum antecedent. Antecedent मतलब है हिमालय की तीनों लेयर के बनने से पहले से। कुछ नदियां तो ऐसे जो तीनों लेयर के बनने से पहले से, यानी बृहद हिमालय, मध्य हिमालय और लोअर हिमालय जो है शिवालिक, उससे पहले से है, जैसे गंगा, है ना। ऐसे नदियां क्या है, तीनों के बनने से पहले से, उनको कहा जाता है एंटीसीडेंट रिवर, है ना। जबकि इधर वाली जो नदियां हैं ना, अपने पेनिनसुलर पार्ट का, पठारी पार्ट का, वो होती है बच्चे कॉन्सिक्वेंट, यानी कि after the formation of Himalaya. इस कारण से ये रिवर हमेशा पेरिनियल रहती है, पानी से भरी हुई रहती है, ठीक है। और दूसरा पॉइंट यहां पर ध्यान रखिए, हिमालयन रिवर स्टीपर है, तो ये भी पॉइंट ठीक है, यानी पहला और दूसरा पॉइंट इसमें ठीक है। तो option number A is the correct answer, ठीक है। चलिए, Ganga plain has been described as, Ganga plain को क्या कहेंगे आप? पैडी प्लेन, पेनी प्लेन, जियोसिंक्लाइन या कास्ट प्लेन या none of the above more than one, बताइए। निशा जी कह रहे मैं लाइक करना भूल गई थी सर। अरे अरे निशा जी बताइए, ये बहुत बड़ा जुर्म आप कर दिए, अब कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। चलिए तो ठीक है, सांभवी जी, नदीम जी, ब्रजेश जी और अंजलि जी, निशा जी एक नंबर गलत आंसर है तुम्हारा, है ना। अब दूसरा आंसर सबका देख के आंसर किए हो क्या निशा तुम? हाँ, हिना जी बहुत बढ़िया, Seema ji, Anshu ji good. So sir ये जियो सिंक्लाइन है, जियो सिंक्लाइन, ठीक है। अलग अलग कॉन्सेप्ट होता है, एक डेढ़ महीने रुकिएगा, ये सब भी आपको बाहुबली पे वहीं पर ग्यारह बजे सब चीज आपका छह महीने होने से पहले मैक्सिमम मतलब मेरे ख्याल से दो या तीन सब्जेक्ट मैं वहां पर कवर करा दूंगा, ठीक है। आप लोग बस रेगुलर वहां पर जुड़कर रहिए। ग्यारह बजे यूट्यूब पर फ्री है भाई, कोई पेड वेड नहीं है, कभी आप लोग सोचें, क्योंकि बाहुबली आज तक चार साल से बाहुबली चल रहा है। आप ऐसे कई लोग जानते होंगे दो हज़ार बीस में पहला बाहुबली आया था और आज दो हज़ार चौबीस है, ठीक है। लगातार चार साल से बाहुबली, वो सिर्फ आप सबके कारण ही चल रहा है ना। तो आगे बढ़ते हैं, सब थ्योरी फुल डिटेल से वहां पर जानेंगे। कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, है ना, consider the following state, Punjab, Uttar Pradesh, Andhra Pradesh, West Bengal. आपको बताना है कि इसमें, है ना, राइस प्रोड्यूसिंग स्टेट, है ना, अरेंज करना है आपको। राइस प्रोड्यूसिंग स्टेट को अरेंज करिए, हम्म राइस प्रोड्यूसिंग स्टेट को अरेंज करिए। इसका भी एक शॉर्टकट आपको बताए हैं, नहीं ध्यान होगा तो हम बताएंगे फिर से। चलिए एक साइड हट जाए ना, नहीं तो फिर हम्म अरे सांभवी जी, नदीम साहब दोनों गलत है आंसर। निशा जी, निशा जी, आ, निशा का बिल्कुल सही है, बहुत बढ़िया निशा, गुड। अंशु जी गलत है। ध्यान रखिए, पहले तो बात यह है, है ना, आपको याद रखना है पुत्र, पुत्र पंजाब, उत्तर प्रदेश, है ना, पंजाब, उत्तर प्रदेश, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है मेन। लेकिन उस टाइम पर जब ये क्वेश्चन आया था तो उस टाइम पर आंध्र प्रदेश भी था पहले, इसलिए इसका आंसर डी है। ओके, ये आपको ध्यान रखना है, पुत्र नाम से आपको शॉर्टकट ध्यान रखना है। अगला बीएनआई इंडेक्स, ठीक है, देखते हैं इस क्वेश्चन को आज छोड़े जा रहे हैं। आपका बीएनआई इंडेक्स के बारे में आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। एक और बात आपको बतानी है, एक और बात बतानी है आपको, क्या, बहुत छोटा सा एक क्वेश्चन आपको पूछकर जा रहे हैं। साइक्लोन नॉर्थन हेमिस्फीयर में डायरेक्शन क्या होता है, साइक्लोन का नॉर्थ हेमिस्फीयर में डायरेक्शन क्या होता है, और इस क्वेश्चन को, दो क्वेश्चन को आपको देकर जा रहे हैं, ठीक है। आपको कमेंट सेक्शन में क्लास ओवर होने के बाद लिखना है साइक्लोन का नॉर्थ हेमिस्फीयर में डायरेक्शन क्या होता है, और सर और इस क्वेश्चन का आंसर, दो क्वेश्चन का आपको आंसर करना है। कल ग्यारह बजे सुबह मिलेंगे बच्चों, और फिर शाम को चार बजे बिहार जी के वाले पार्ट में। Take care, God bless you all. और सभी लोग जरूर ग्यारह बजे तो आप लोग रहेंगे ही, चार बजे भी जरूर अलार्म सेट कर लीजिएगा, क्योंकि हम चाहते हैं बिहार जी के को उतना ही रेस्पेक्ट दिया जाए जितना हम लोग बाहुबली या और किसी सेशन को देते हैं, ठीक है। ऐसा ना हो कि बिहार जी के जो हमने एक सोच रखकर लाया हूं, ध्यान से सुनिएगा, मैं सोच ये रखा है कि जब तक होगा एग्जाम तक, जब तक सारे टॉपिक को थ्योरी ऑब्जेक्टिव सब मिलाकर उसमें, ऐसा नहीं कि वो सिर्फ ऑब्जेक्टिव का होगा, कुछ थ्योरी भी होगा, कभी कभी ऑब्जेक्टिव होगा, इस तरह से लाऊंगा, ठीक है। तो आप लोग थोड़ा सा उस पर, है ना, सपोर्ट करना जरूरी है बच्चे, ठीक है। Take care, God bless you all.